आज हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो स्टार्ट कर रहे हैं supply under GST. अब supply under GST है क्या चीज, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि supply under GST होती क्या है, इसका मतलब क्या है। सो बेटा अगर आपको याद होगा, हमने अपनी जो रजिस्ट्रेशन की क्लासेस थी वहाँ पे हमने कुछ चीज़ें डिस्कस की थी। वो चीज़ें क्या थी वो एक बार हम फिर से रिकॉल करते हैं छोटी सी, कि ज्वेलरी का बिजनेस था, ठीक है, और 60 लाख रुपीस का इनवॉइस था मेरा, क्लियर है, और उसके ऊपर मेरा 3% का जीएसटी था जो मेरा बना था एक लाख अस्सी हजार रुपए, सॉरी एक लाख अस्सी हजार रुपए बना था मेरा, ठीक है बेटा। अब पॉइंट ये है सर, ये चीज डिसाइड कब होगी, the main question is sir ये चीज डिसाइड कब होगी कि 3% रेट, रेट is fine कि जीएसटी मेरा लगना है, जीएसटी मेरा लगना है, ये पता कब चलेगा, ये हम कब जीएसटी लगाएँ। पहली चीज होती है कि सर जैसे एक बायर आया सेलर के पास, बायर गया सेलर के पास, बायर ने बोला sir I want to buy 10 lakhs का सोना, ठीक है। बायर ने सेलर को बोला मुझे 10 लाख रुपए का सोना चाहिए, तो क्या जीएसटी यहाँ पे लग जाएगा? बिल्कुल नहीं। क्यों, क्यों नहीं लगेगा? वही हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं इस क्लास के अंदर। जब सेलर इसको सेल कर देगा, जब 10 लाख रुपए की इन्वेंट्री जो भी है, ज्वेलरी पकड़ लो, कोई भी चीज ले लो आप, जैसे ही वो उसको सेल कर देगा उस टाइम पे जीएसटी लगेगा। तो बात क्या होती है कि जीएसटी के अंदर उस चीज को बोला जाता है कि the moment when supply gets affected, when supply is completed if I say, तो उस मोमेंट पे जीएसटी लगाया जाता है। सो मेजर चीज देखी जाए, हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया ठीक है, हमने आरसीएम पढ़ लिया ठीक है, लेकिन अब बात ये आती है कि सर जीएसटी लगेगा कब? नंबर लेके रख लिया हमने, सेल ही नहीं हुई तो क्या करोगे? तो जो कोई जीएसटी नहीं बेटा, लेकिन जैसे ही सेल हो जाएगी तो जीएसटी लगेगा, सर्विसेज डिलीवर हो जाएँगी तो जीएसटी लगेगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर ये डिसाइड कैसे होगा कि ये सेल कंप्लीट हो चुकी है या ये सर्विस कंप्लीट हो चुकी है? How the things will be derived and how we will come to know that GST should be levied, वो पता कैसे चलेगा?
वही हम यहाँ पे आज डिस्कस करेंगे। आइए, हाँ, सो उस चीज को हम बोलते हैं मेजरली सप्लाई। ठीक है बेटा, सप्लाई को हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज। ध्यान से पढ़ते हैं बेटा, क्या लिखा गया है। सप्लाई जो है ना, जैसे ही मेरा एक टैक्सेबल इवेंट कंप्लीट हो जाता है, टैक्सेबल इवेंट, जैसे अभी हमने बोल, हमने देखा था टैक्सेबल वैल्यू देखा हमने, हमने टैक्सेबल टेरिटरी देखा, अभी हम नया देख रहे हैं टैक्सेबल इवेंट। तो बेटा ध्यान से देखना, हर चीज टैक्सेबल के आसपास ही घूम रही है। हम अभी आगे आगे चल के पढ़ेंगे टैक्सेबल वैल्यू भी पढ़ेंगे हम कि टैक्सेबल वैल्यू क्या होती है, कैसे निकाली जाती है, वो हम वो भी देखेंगे। अब क्वेश्चन ये आता है सर जीएसटी कब लगेगा? तो बेटा मैंने बोला कि सर बेटा जिस टाइम पे सप्लाई कंप्लीट हो जाएगी आपका जीएसटी लगेगा। जैसे ही सप्लाई कंप्लीट हो जाएगी जीएसटी लगेगा। अब सप्लाई कब कंप्लीट होगी वो हम देखते हैं। टैक्सेबल इवेंट जो है मेरा in law is an event the occurrence और happening of which triggers the imposition of tax. It means the incidence of tax arises only after the occurrence of the taxable event. अब ये सर अंग्रेजी में आपने क्या बोल दिया कुछ समझ में नहीं आया हमें, समझाता हूँ। टैक्सेबल इवेंट जो है बेटा वो एक ऐसा इवेंट है, सिर्फ हिंदी पढ़ते हैं अभी, मतलब समझते हैं। टैक्सेबल इवेंट एक ऐसा इवेंट है जो अकरेंस और हैपनिंग को ट्रिगर करता है इंपोजिशन ऑफ टैक्स के लिए। ठीक है, it means the incidence of tax arises only after the occurrence of taxable event. जैसे ही आपका टैक्सेबल इवेंट कंप्लीट हो जाता है, आपकी सप्लाई, आपका, आपको टैक्स लगाना है। जैसे मैंने भी क्या बोला, जैसे ही सेलर ने बायर को सेल कर दिया, टैक्सेबल इवेंट कंप्लीट हो गया बेटा, टैक्सेबल इवेंट कंप्लीट हो गया, यहां पे जीएसटी लग जाएगा। ठीक है, मैं ज्वेलर की शॉप पे गया, मैंने बोला सर मुझे 10 किलो ज्यादा हो गया बेटा, 10 ग्राम सोना खरीदना है। ठीक है, अच्छा 10 किलो चांदी तो खरीद सकते हैं, ठीक है, साठ छह लाख रुपए की आएगी।
नहीं, हाँ ठीक है। तो the point is the moment मैं बोलता हूँ कि सर मुझे आप 10 ग्राम या 20 ग्राम सोना खरीदना है या ज्वेलरी खरीदनी है, व्हाटएवर आप कह लीजिए, तो जैसे ही वो मुझे बिल बना करके देगा, मुझे मेरा सामान दे देगा, वो बिल में जीएसटी लगा के मुझे दे देगा, क्योंकि वो टैक्सेबल इवेंट कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, कोई डाउट? अब बेटा ध्यान से अगर आप देखो तो हम बार-बार जो पढ़ रहे हैं स्टार्टिंग से, गुड्स एंड सर्विसेज और बोथ। गुड्स क्या है, सर्विस क्या है, वो सब भी देखना है, दोनों का कॉम्बिनेशन क्या है, वहाँ पे सप्लाई कैसे इफेक्ट होती है, गुड्स क्या होते हैं, सर्विसेज क्या होती हैं, ये पता होना चाहिए हमें। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा गुड्स क्या होता है। As per section 2 subsection 52, sorry as per section 2 clause 52, ठीक है, goods means every kind of movable property. ध्यान से पढ़ना क्या लिखा गया है, every kind of movable property. तो इसने साफ-साफ मना कर दिया कि जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो गुड्स नहीं है। अब इमूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है? घर, land, building, this is what we call immovable property. Movable, ये पेन है, इसको मैं यहाँ से ले आके वहाँ रख सकता हूँ, तो this is what we call movable. अब कोई बच्चे बोलेंगे कि सर जापान में ना घर को उठा करके कहीं दूसरी जगह रख देते हैं, तो बेटा हम तो इंडिया में पढ़ रहे हैं ना, जापान में थोड़ी ना पढ़ रहे हैं। हमारा लॉ हमारे हिसाब से बना है, जापान के हिसाब से नहीं बना। ठीक है, तो सबसे पहली चीज क्या आ जाती है, goods means every kind of movable property. यहाँ तक ध्यान से समझ में आ गया। अगला आगे क्या बोलता है, अदर देन मनी। अब बच्चे बोलेंगे सर पैसे को भी तो उठा के रख सकते हैं हम, है ना, चिल्लर जो होते हैं या दस, दस का नोट या पचास का नोट। तो इसने क्या क्या बोल दिया, अदर देन, पैसे को छोड़ दो। ठीक है, उसने क्या बोल दिया, other than money and securities. कहता है पैसे को और सिक्योरिटी को हटा दो, हटा दिया हमने। लेकिन फिर क्या बोलता है, बट इंक्लूड कर लो एक्शनेबल क्लेम को, ग्रोइंग क्रॉप्स को, ग्रास को, and things attach to और forming part of the land which are agreed to be served before supply और under a contract of supply.
अब बेटा ध्यान से देखोगे तो क्या बोलता है, वो बोलता है गुड्स की डेफिनेशन में एक्शनेबल क्लेम आएगा, ग्रोइंग क्रॉप्स आएँगी और ग्रास आएगी, और all the sorry all the movable goods आएँगे, लेकिन उसके अंदर से मनी और सिक्योरिटी को हटा देना है। यही लिखा हुआ है बेटा, यहाँ पे, यहाँ पे यही लिखा हुआ है बेटा। क्या लिखा हुआ है? गुड्स के अंदर मूवेबल गुड्स हो गए मेरे, every kind of movable property, goods को गुड्स हटा देते हैं, प्रॉपर्टी वर्ड यूज करते हैं हम, ठीक है बेटा। और उसने बोल दिया एक्शनेबल क्लेम्स को ले लो। अब आप बोलोगे सर एक्शनेबल क्लेम क्या होता है? हाँ, जैसे क्वेश्चन आगे बच्चे का, सर एक्शनेबल क्लेम क्या होता है, आगे कवर करते हैं, ठीक है। ग्रोइंग क्रॉप्स ले लो और पैसे को और सिक्योरिटीज को हटा दो। अब बच्चा बोलेगा सर मनी की डेफिनेशन क्या होती है? मनी की डेफिनेशन बेटा बिल्कुल सिंपल है, कैश, रोकड़, आप ये समझ लो जो रोकड़ है वो कैश है। सिक्योरिटीज में क्या होता है बेटा? सिक्योरिटीज में आपके शेयर्स आ जाते हैं, इक्विटी शेयर्स, शेयर्स में सब कुछ आता है, इक्विटी भी आता है और प्रेफरेंस भी आता है, ठीक है। डिबेंचर्स आ जाते हैं आपके, एसडीआई आ जाती है आपकी, मतलब जितने भी सिक्योरिटीज हैं वो सारी आपकी कवर हो जाती हैं, ठीक है। तो ये आपको हटा देना है यहाँ से गुड्स की डेफिनेशन में से, ठीक है। तो ये मेरी गुड्स की डेफिनेशन हो जाती है। हम्म, अब हम देखते हैं पहले एक बार कि मेरी सर्विस की डेफिनेशन क्या कहती है। अभी हमने क्या देखा, गुड्स की डेफिनेशन। अब हम देखते हैं सर्विस की डेफिनेशन। वो क्या कहती है? सर्विस मींस एनीथिंग, कुछ भी, एनीथिंग, कुछ भी, अदर देन, अदर देन गुड्स। सबसे पहले उसने क्या बोला, सर्विस वो सब कुछ है लेकिन गुड्स हटा दो यहाँ से, ठीक है, गुड्स को इसमें से हटा दो। आगे कहता है मनी एंड सिक्योरिटीज को भी हटा दो। बिल्कुल, वो तो गुड्स भी नहीं मानता, गुड्स भी नहीं कहता कि ये मनी और सिक्योरिटीज मेरी गुड्स हैं। सर्विस भी क्या कहती है, ये मेरे सर्विस में नहीं आएँगे, ठीक है। लेकिन Includes activities relating to the use of money or its conversion by cash or by any other mode from one form, currency or denomination to another form, currency or denomination for which a separate consideration is charged. क्या बोला इसने? इसने बोला सर सर्विस में से गुड्स को हटा दो, सिक्योरिटीज हटा दो, मनी हटा दो, लेकिन अगर मेरे पास डॉलर है, उस डॉलर के बदले मुझे रुपया चाहिए, या मेरे पास 500 रुपए का नोट है मुझे डॉलर चाहिए, तो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए अगर मैंने कुछ कंसीडरेशन अलग से चार्ज किया है तो उस कंसीडरेशन के ऊपर जीएसटी लगेगा। मतलब सॉरी, वो कंसीडरेशन आपका सर्विस की डेफिनेशन में फॉल करेगा कि ये सर्विस दी गई है। ठीक है, ध्यान से समझना बेटा, जीएसटी जो लगेगा वो गुड्स पे लगेगा और सर्विस पे लगेगा, लेकिन कब लगेगा? जब सप्लाई कंप्लीट हो जाएगी। ध्यान से समझ लेना, जीएसटी किस पे लगेगा? गुड्स पे लगेगा, सर्विस पे लगेगा, या फिर उन दोनों के कॉम्बिनेशन पे लगेगा। लेकिन कब लगेगा? जब वो सप्लाई हो कंप्लीट हो जाएगी। हमने देख लिया कि हमारा गुड्स तो ये हो गए सर, ये गुड्स हो गए, ठीक है, ये हमारी सर्विसेज हो गई, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ कि जो भी गुड्स है उसकी अगर सप्लाई कंप्लीट हो रही है तो जीएसटी लगेगा, क्लियर। अगर सर्विस है, उस सर्विस की सप्लाई कंप्लीट हो गई है तो सर्विस पे जीएसटी लग जाएगा। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट कि जीएसटी कब लगता है बेटा? The moment when any goods और सप्लाई और the combination of both are completed, completing any supply और, और वो टैक्सेबल इवेंट कंप्लीट हो जाता है तो आपका जीएसटी लग जाता है। क्लियर है? क्लियर है बेटा? तो इसने साफ साफ बोल दिया, अगर सपोज मेरे पास दो दो हजार, दो दो हजार के नोट तो बंद हो गए, पाँच सौ रुपए के बेटा पचास नोट पड़े हुए हैं, पाँच सौ रुपए के पचास नोट, अब मुझे उसके सौ सौ रुपए के नोट चाहिए, ठीक है, मुझे क्या चाहिए? सौ सौ रुपए के नोट्स चाहिए। तो इसमें क्या हो रहा है, कन्वर्जी के ए, करेंसी के एक डिनोमिनेशन से दूसरे डिनोमिनेशन में हम जा रहे हैं, और अगर वो कन्वर्जन जो कर रहा है वो कुछ पैसा चार्ज कर रहा है, उस पैसे को बोला जाएगा सेल ऑफ सर्विस का consideration, consideration of sale of services. ठीक है, तो जैसे ही वो कंप्लीट हो जाएगा, सप्लाई कंप्लीट हो जाएगी, जीएसटी लग जाएगा। ठीक है, सेम वे में यहाँ पर है बेटा, सर्विस को इंक्लूड कर लो किसको, activities relating to use of money और conversion of, of money for which separate, separate, ध्यान से देखना, सेपरेट कंसिडरेशन इज चार्ज्ड। हटा दो किसको, गुड्स को हटा दो क्योंकि गुड्स तो अलग से डिफाइंड है ही है, और मनी को हटा दो और सिक्योरिटीज को हटा दो। ठीक है बेटा, ठीक है बेटा, क्लियर है। अब हम देखते हैं बेटा, हमारे बीच में आया हमारी डेफिनेशन में बेटा एक वर्ड आया एक्शनेबल क्लेम। हम एक्शनेबल क्लेम को पहले देखते हैं, फिर हम मनी को देखते हैं और फिर हम सिक्योरिटीज को देखते हैं। एक्शनेबल क्लेम बेटा, एक्शनेबल क्लेम को एक बार हिंदी मतलब बेटा उसी की बात चल रही है यहाँ पे। तनिष आप कह रहे हो जिस सर जैसे हम आउट ऑफ इंडिया जाते हैं तो करेंसी एक्सचेंज करवाते हैं, बिल्कुल वो भी सर्विस में आएगी, बिल्कुल बेटा। सो अगर आप करेंसी एक्सचेंज करने के वाले वाले के पास खुद गए होगे, अगर आप आउट ऑफ इंडिया गए हो और आप करेंसी एक्सचेंज करवाई है आपने, तो जैसे अगर आप उसके शॉप के पास गए होगे तो वो क्या करेगा आपसे, सपोज आपको पचास हजार रुपये के यूएस डॉलर चाहिए, समवेयर अराउंड पाँच सौ छः सौ छः सौ डॉलर, ठीक है, तो वो आपसे कुछ मार्कअप लेता है, उस मार्कअप पे जीएसटी लगाता है, उस मार्कअप के ऊपर वो जीएसटी लगाता है, ठीक है। हम्म, एक्शनेबल क्लेम डेफिनेशन देखते हैं पहले एक बार, ठीक है। Actionable claim means a claim, ध्यान से पढ़ना, a claim to any debt, any debt. अगर मेरा क्लेम किसी डेट के अगेंस्ट में, किसी डेट के ऊपर है, डेट के ऊपर, डेट क्या होता है, उधारी होती है। अगर मेरा क्लेम बनता है किसी डेट के ऊपर, मैं कोई भी हो सकता हूं, मैं कंपनी, बैंक, एनबीएफसी, मैं खुद, आप, ठीक है, कोई कोई क्लेम बनता है डेट के ऊपर, लेकिन कहता है other than a debt secured by mortgage of immovable property, कह रहा है कि वो डेट सिक्योर्ड नहीं होना चाहिए अगेंस्ट अ इमूवेबल प्रॉपर्टी।
बाय हाइपोथिकेशन और प्लेज और मूवेबल प्रॉपर्टी। कहना क्या चाहता है बेटा, ये कह रहा है कि कोई भी डेट हो लेकिन वो इमूवेबल प्रॉपर्टी मतलब घर, होम लोन वाला कॉन्सेप्ट हो गया, इमूवेबल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट मॉर्गेज नहीं होनी चाहिए। दूसरा कहता है हाइपोथिकेशन या प्लेज नहीं होना चाहिए मूवेबल प्रॉपर्टी का, मतलब कार लोन वगैरह की बात करना चाहता है ये, ठीक है। आगे कहता है और to any beneficial interest in movable property not in the possession either actual or constructive of the claimant which the civil courts recognizes as uh, according, sorry, affording लिखा हुआ, according grounds for relief whether such debt or beneficial interest be existent, accruing, conditional or contingent। बेटा कहना क्या चाहता है ये? ये कहना चाहता है कि सर किसी भी तरीके का अनसिक्योर्ड डेट जो है वो यहाँ कवर होता है। अनसिक्योर्ड डेट, सिक्योर्ड की साफ साफ बात मना कर दी उसने, मूवेबल का भी और इमूवेबल का भी सब मना कर दिया। जैसे बेटा अगर मैं बात बताऊं आपको तो अगर मुझे, मैंने कोई एलआईसी करवाई, मैंने कोई एलआईसी करवाई, एलआईसी वाले कह रहे हैं मैच्योरिटी के टाइम पे पैसा नहीं देंगे, एलआईसी वाले कह रहे हैं हम पैसा नहीं देंगे, तो आप क्या करोगे? अब आप इसका बेनिफिट उठा करके उसको कोर्ट में ले जा सकते हो। आप बोलोगे कि सर मेरा गुड्स है मुझे दे ही नहीं रहा है, पहली चीज तो, ठीक है। अगर बोला जाए कि सर मैंने बोला कि तनिष ने मुझे पचास हजार रुपये देने हैं, मैंने तनिष को कैश दिया था पचास हजार रुपये, तनिष नाम है ना बेटा आपका, हाँ, मैंने बोला तनिष ने मुझसे पचास हजार रुपये लिए थे और मुझे वो पैसे चाहिए, तनिष ने मना कर दिया मैं नहीं दे रहा, अब मैंने आपको, आपने मुझे दिए ही नहीं, तो क्या मैं उस चीज को लेकर के कोर्ट में जा सकता हूं? नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ ओरल डिस्कशन हुआ था, नथिंग डॉक्यूमेंटेड, कुछ डॉक्यूमेंटेड नहीं, सिर्फ ओरल है ये, ठीक है। तो सिंपल सी चीज बोली जाती है कि कुछ भी अनसिक्योर्ड अगर है क्लेम, वो मेरा एक्शनेबल क्लेम में कवर होता है, अनसिक्योर्ड क्लेम। ठीक है बेटा, ये तो बात हो गई कि अनसिक्योर्ड क्लेम मेरा यहां पे कवर हो जाएगा, लेकिन क्या मुझे एक्शनेबल क्लेम पे जीएसटी देना है, क्या वो सप्लाई है? तो आंसर इज नो। अब बोलोगे सर फिर हम पढ़ क्यों रहे हैं? पढ़ इसलिए रहे हैं ताकि हम उसको इस डेफिनेशन में फॉल करा करके आगे प्रोसीजर कर पाए। लेकिन गवर्नमेंट कहती है कि ये आपका, इसको आपको, हम इसको, अ, एक्शनेबल क्लेम को सप्लाई नहीं मानेंगे। लेकिन सर आपने बोल दिया, हमने मान लिया, लिखा कहां पर है?
आपने बोला हमने माना, लिखा कहाँ है कि सप्लाई नहीं है? बिल्कुल बेटा, इसका जवाब लिखा हुआ है शेड्यूल 3 ऑफ सीजीएसटी। तो शेड्यूल 3 में बेटा सिर्फ एक्शनेबल क्लेम नहीं है, और भी तरीके काफी डेफिनेशन, काफी सर्विसेज हैं या सप्लाई ऑफ सर्विसेज और गुड्स हैं जिनको सप्लाई माना ही नहीं जाता। और अगर सप्लाई नहीं माना तो देखो बेटा, अगर गुड्स नहीं है कोई जीएसटी नहीं है, सर्विस नहीं है कोई जीएसटी नहीं है, और अगर वो सप्लाई गुड्स है या सर्विस है लेकिन सप्लाई नहीं है तो भी कोई जीएसटी नहीं है। द मैसेज इज क्लियर ना? If anything which is not a good और अ सर्विसेज और it is not completed, completed the definition of the supply, कोई जीएसटी नहीं आएगा बेटा। ठीक है, कोई जीएसटी नहीं आएगा। बात क्लियर हो गई बेटा? ये हमारा एक्शनेबल क्लेम है। ठीक है, आगे हम देखते हैं मनी की definition. As per section 2 clause 75, as per section 2, ध्यान रखना बेटा, इसको हम, अ, चलो उस कॉन्सेप्ट पे मत जाओ, आप बोलोगे सर क्या क्या पढ़ाते रहते हो आप। ठीक है, एज पर सेक्शन 275, 2 section 2 subsection 2 of the CGST act, money means the Indian legal tender, Indian legal tender, dollar नहीं, ठीक है, और एनी फॉरेन करेंसी, या तो इंडियन लीगल यहां तक, या फिर मेरी कोई foreign currency, cheque, promissory note, bill of exchange, letter of credit, draft, pay order, traveller cheque, money order, postal और इलेक्ट्रॉनिक रेमिटेंस और any other instrument recognised by the RBI. INR, dollar, promissory note, cheque, bills of exchange, सब आपने पढ़ा हुआ है, letter of credit, draft, pay order, traveller cheque, ये सब आपने देखे हुए हैं कहीं ना कहीं। तो ये मेरी मनी की डेफिनेशन में फॉल करते हैं जिनको आरबीआई ने रिकॉग्नाइज किया हुआ है। ठीक है बेटा। When used as a consideration to settle an obligation or exchange with Indian legal tender of another denomination but shall not include any currency that is held for its numis-, numismatic value. Numismatic value कहना क्या चाहता है बेटा? ये कहना चाहता है कि कोई भी, कोई भी मेरी इंडियन लीगल करेंसी, कोई भी मेरी इंडियन लीगल करेंसी जिसको आरबीआई ने अप्रूव किया हुआ है या रिकॉग्नाइज किया हुआ है, एक सेकंड देना बेटा, हम्म, सॉरी, सो मैं कह रहा हूँ बेटा मनी की डेफिनेशन में कोई भी ऐसी करेंसी जिसको आरबीआई ने रिकॉग्नाइज किया हुआ है, जो चाहे इंडियन रुपी नोट्स हो, चाहे चेक्स हो, चाहे फॉरेन करेंसी हो, एनीथिंग, वो सब मेरा मनी की डेफिनेशन में आएगा। लेकिन कहता है और जो भी मेरा मेरे ऑब्लिगेशन को सेटल करने के लिए किया जा रहा है, लेकिन कहता है but shall not include any currency that is held for it its numismatic value. अब बोलोगे सर ये क्या वर्ड होता है, न्यूमिस्मैटिक वैल्यू? बेटा ये ना समझो आप, जैसे मैंने कोई कीमती सिक्के अपने पास रखे हुए हैं, वो कहता है मनी की इसकी डेफिनेशन से बाहर कर दो। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मनी की डेफिनेशन से बाहर कर दो उसको, ठीक है बेटा। तो ये मेरा हो गया मनी की डेफिनेशन, ये हो गया मेरा एक्शनेबल क्लेम, ये हो गया मेरा मनी। अब कहता है सिक्योरिटीज, सिक्योरिटी की इसकी डेफिनेशन क्या कहती है? हम्म, कहता है securities shall have the same meaning as assigned it to the SCRA Act 1956। ये मेरा एक एक्ट है बेटा, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन है, 1956 में पास हुआ था। उसके अंदर सिक्योरिटी की डेफिनेशन लिखी गई सेक्शन 2 के अंदर, ठीक है। एक बात ध्यान रखना बेटा, छोटी सी बात है, किसी भी एक्ट के अंदर उसकी डेफिनेशन सेक्शन 2 में लिखी जाती है, हमेशा देख लेना। सेक्शन 1 होता है उस एक्ट का नाम क्या है और उसकी एप्लीकेबिलिटी क्या है। सेक्शन 2 जो होता है हमेशा डेफिनेशन के बारे में होता है कि इस एक्ट के अंदर जो हम डेफिनेशन यूज, जो वर्ड यूज करेंगे उनका मतलब क्या होगा, ठीक है बेटा। तो ये मेरा सेक्शन 1 और 2 हो गया। अब सिक्योरिटी की डेफिनेशन क्या कहती है? कहता है shares, scrips, stocks, bonds, debentures, debenture stock और other marketable securities of a like nature in और एनी इनकॉर्पोरेटेड कंपनी और अदर बॉडी कॉर्पोरेट, ठीक है, पहली चीज बोल दिया। Derivatives which includes government securities, units of any other instrument, units of any other such instruments, securities receipts, SDI और राइट और interest in securities, such other instruments may be declared by the central government. किसी भी तरीके की मेरी equity, preference, debenture, debenture stock, SDI और बोलता है कि कोई भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है, anything, anything which is my covered under definition of securities. तो हमने तीन चीजें देखी थी बेटा, मनी, सिक्योरिटी और, अ, एक्शनेबल क्लेम, ठीक है।
हमने सर्विसेज देख ली, यहाँ पे मेरी <coughs> गुड्स की डेफिनेशन हम पहले पढ़ चुके हैं, हम मनी की डेफिनेशन पढ़ चुके हैं और हम सिक्योरिटीज की डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं बेटा, ठीक है।